Hi friends, welcome back to my channel Everyday New. दोस्तों फाइनली RRB ALP exam का सिटी इंटीमेशन अब सभी कैंडिडेट का जारी हो चुका है और दोबारा से दोस्तों अब यहाँ पे 29 नवंबर का जिनका एग्जाम है उनको भी अब यहाँ पे सिटी इंटीमेशन स्लिप दिखाने लगा है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारे छात्र का अकाउंट यहाँ पे लॉक वाला प्रॉब्लम दिखा रहा था, तो ऐसे छात्र आखिर करें तो क्या करें, कैसे यहाँ पे सभी छात्र को अब अपना सिटी इंटीमेशन स्लिप चेक करना है, अगर किन्हीं का नहीं दिखा रहा है उनको क्या करना चाहिए। बहुत सारे छात्र के क्वेरी जा रहे हैं कि सर सिटी इंटीमेशन स्लिप में मेरा NAME Small Letter में दिखा रहा है या फिर फर्स्ट लेटर है जो कि यहाँ पे स्मॉल में और बाकी कैपिटल लेटर में दिखा रहा है, तो कहीं कोई दिक्कत तो नहीं होगा एग्जाम के समय। ई कॉल लेटर या फिर ADMIT CARD कैसे डाउनलोड करना होगा और किस लिंक से डाउनलोड करना होगा, तो आइए पूरी अपडेट देख लेते हैं। इससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। दोस्तों मॉक टेस्ट के लिए अगर आपको Testbook Pass Pro बाई करनी है तो देखिए अभी आपके लिए अच्छा अवसर है। यहाँ पे दोस्तों yearly Testbook Pass Pro six ninety nine वाला मात्र आप लोग सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ में बाई कर सकते हो। वहीं बाई करते समय कूपन कोड में टाइप करोगे एन ई डब्ल्यू न्यू तो एक्स्ट्रा आपको और 12% ऑफ मिल जाएंगे। इसके बाद जितने गवर्नमेंट एग्जाम है रेलवे के, खास करके RRB ALP technicians, इसी तरह से junior engineer, RPF SI, NTPC, group D, सारे एग्जाम के दोस्तों मॉक टेस्ट आप लोग लगा सकते हो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी अवेलेबल है। इतना ही नहीं, SSC banking other state government exam के भी मॉक टेस्ट लगा सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहां से चेक कर लीजिएगा और चाहो तो बाई करके इसका फायदा साल भर के लिए उठा सकते हो। तो दोस्तों जैसा कि छात्र यहाँ पे काफ़ी परेशान थे, दोबारा से जब लिंक हटा लिया गया था या फिर सिटी इंटीमेशन दिखा करके हटा लिया गया था कि आखिर कब तक आएंगे, कहीं चेंज तो नहीं होगा। तो देखिए जैसे मैंने आपको बताया था किसी का दोस्तों एग्जाम सेंटर चेंज नहीं होगा जो पहले देख लिए थे, और अब जितने छात्र का प्रॉब्लम था सारे सोल्व हो चुका है। लगभग दोस्तों सभी का अब सिटी इंटीमेशन आ चुका है। तो सिंपली यहाँ पे आप जो आप लोग जो लिंक देख रहे हो यहाँ से अपना सिटी इंटीमेशन स्लिप अब सारे कैंडिडेट देख सकते हैं। 29 नवंबर को जिनका पेपर है वो भी अब देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, वहां से भी चाहो तो आप लोग लॉग इन करके अपना सिटी इंटीमेशन देख सकते हो। यहाँ पे आपको सही सही रजिस्ट्रेशन नंबर आपका डालना है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डाल देने हैं और ये जो कैप्चा कोड है डाल करके दोस्तों आपको यहाँ पे लॉग इन कर देना होगा। देखिए लॉगिन करते ही अब यहाँ पे कैंडिडेट का जिनका 29 को पेपर था उनका भी दिखाने लगा है। सिटी इंटीमेशन स्लिप यहाँ पे दिखाएगा और यहाँ पे हेल्प डेस्क। हेल्प डेस्क का उपयोग कब करना है, जब कोई क्वेरी हो रेलवे से पूछना है, सवाल जवाब करना है तो ऑफिशियली ये लोग जवाब देते हैं, तो हेल्प डेस्क पे आप लोग क्वेरी कर सकते हो। और जैसा कि देखिए ये जो कैंडिडेट है आरआरबी बिलासपुर जोन में अप्लाई किए हैं, पंजीकरण संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर, कैंडिडेट के name, father name, female candidate, OBC, NCL वाले हैं। और इनकी बात करें तो टेस्ट सिटी परीक्षा का शहर जबलपुर मिला है। टेस्ट का स्टेट बताएं तो मध्य प्रदेश के अंतर्गत। डेट ऑफ एग्जाम 29 नवंबर 2024। देखिए तो 29 नवंबर वाले अब सभी छात्र का सिटी इंटीमेशन आ चुका है। शिफ्ट तो सेकंड शिफ्ट में इनका यहाँ पे पेपर होने वाला है।
सारे शिफ्ट का यहाँ पे उपस्थित होने का समय दे दिया गया है, यहाँ पे गेट क्लोजिंग का सभी का यहाँ पे समय दे दिया गया है और एग्जाम स्टार्ट होने का समय यहाँ पे सभी का दे दिया गया है। तो इसी तरह से अब सभी कैंडिडेट 25 से लेकर के 29 वाले छात्र, सारे कैंडिडेट अपना अपना सिटी इंटीमेशन स्लिप देख लीजिए। पहले आपका लाइव नहीं दिखा रहा था, उन सभी का अब दोस्तों सिटी इंटीमेशन आ चुका है। और कमेंट में बताइए किनका किनका अभी तक नहीं आ पाया। अब तो सभी का लाइव हो चुका है। अब देखिए कई सारे कैंडिडेट के क्वेरीज आ रहे थे फ्रेंड्स, वो सारी क्वेरीज एक एक करके देख लेते हैं। कई सारे छात्र परेशान हैं प्रॉब्लम से। देखिए फ्रेंड्स, सिटी इंटीमेशन चेक करते समय काफी सारे छात्र के साथ एक प्रॉब्लम आ रही है नेम में, ठीक है। जो नेम दिखा रहा है यहाँ पे सिटी इंटीमेशन में, वो दोस्तों पहला लेटर है जो कि यहाँ पे दिखा दे रहा है Small Letter और बाकी यहाँ पे कैपिटल लेटर दिखा दे रहा है। किन्हीं का यहाँ पे पूरा का पूरा यहाँ पे नेम है जो कि यहाँ पे Small Letter में दिखा दे रहा है, जबकि फॉर्म भरे हैं वो फॉर्म की प्रिंट आउट में देख रहे हैं तो सारा का सारा दोस्तों यहाँ पे कैपिटल लेटर में ही लिखा है। तो आखिर क्या यहाँ पे एग्जाम सेंटर के समय जब ADMIT CARD में भी ऐसा आएगा तो क्या एग्जाम सेंटर के में जाएंगे हम लोग तो दिक्कत तो नहीं होगा, या फिर आगे चल के दिक्कत तो नहीं होगा? तो देखिए किसी छात्र को कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं होने वाली है, इसीलिए पहले तो चिंता छोड़ दीजिए। आपका पूरा नाम देख लीजिए कि सही है या फिर नहीं, स्पेलिंग सही होनी चाहिए, कैपिटल स्मॉल को छोड़ दीजिए, क्योंकि दोस्तों ये सारा का सारा जो डेटा है रेलवे ने फॉर्म भराया था वो सारा टीसीएस को भेजा, टीसीएस पेपर ले रही है तो टीसीएस के सर्वर पे डालना था ये सब, तो टाइपिंग एरर हो सकता है फ्रेंड्स, टाइपिंग के जगह पे यहाँ पे कैपिटल डालना था तो स्मॉल डाला गया, क्योंकि सारे कैंडिडेट के इनको डालना होता है तभी तो सिटी इंटीमेशन टीसीएस ने जारी की है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसलिए किन्हीं का पूरा स्मॉल हो गया है या फिर किन्हीं का फर्स्ट लेटर स्मॉल हो गया है, बाकी कैपिटल ऐसा हो गया है, तो इसके लिए घबराने की जरूरत है ही नहीं। इसलिए बहुत क्वेरीज आ रहे थे, मैंने आज क्लियर कर दिया, ऐसे किन्हीं का दिखा रहा है तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अब दूसरा एक बड़ा क्वेरी आ रहा है फ्रेंड्स यहाँ पे Account Lock का, और काफी सारे कैंडिडेट हैं जिनके अकाउंट यहाँ पे लॉक हो चुके हैं। जब यहाँ पे कैंडिडेट चेक कर रहे हैं सही से डिटेल डाल के, तो यहाँ पे लिख रहा है your account has been locked, please reset password और कॉन्टैक्ट एडमिनिस्ट्रेटर। और ये सही सही डिटेल डालने पे भी दोस्तों इनका लॉगिन हो ही नहीं रहा है, बार बार ऐसे ही दिखा रहा है। और ऐसे काफी सारे छात्र के साथ हुआ है फ्रेंड्स, मेरे पास बहुत स्क्रीनशॉट आए हैं कि सर क्या करें, मेरी अभी तक नहीं दिखा रहा है सिटी इंटीमेशन, ऐसे करके दिखा रहा है। और होता क्यों है Account Lock, तो अगर आप लोग गलत डिटेल डालते हो, गलत डिटेल्स डाल के लॉगिन करने की कोशिश कर रहे हो और लगातार पांच से छह बार कर रहे हो, या तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका गलत है या तो डेट ऑफ बर्थ गलत डाल रहे हो, तो ऐसे केस में क्या होता है कि आपका अकाउंट है जो कि लॉक हो जाता है और इसके बाद आप लोग यहाँ पे देख ही नहीं पाइएगा, दिक्कत आ रहा है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, तो सिंपल सा एक सॉल्यूशन है फ्रेंड्स कि जिस मोबाइल से अगर आप लोग देख रहे हो, ठीक है, या फिर जिस लैपटॉप से आप लोग देख रहे हो या फिर कंप्यूटर से, उस पर मत देखिए, किसी दूसरे के मोबाइल में आप लोग लॉगिन करने की ट्राई कीजिए, वहां पे आपको दिखाने लगता है, या फिर दूसरा कंप्यूटर में या फिर दूसरे लैपटॉप में आप लोग कोशिश कीजिए देखने का सिटी इंटीमेशन जैसे देख रहे हो तो आपको यहाँ पे दिखाने लगेगा। तो पहला कई सारे छात्र का तो क्वेरी इस तरह से सोल्व हो गया है, लेकिन कुछ छात्र का नहीं कि सर दूसरे मोबाइल में, तीसरे मोबाइल में, कितना भी मोबाइल में देख रहा हूँ बार बार Account Lock ही दिखा रहा है, तो अब करें तो क्या करें, कोई समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे मेरा अकाउंट सही होगा। तो देखिए यहाँ पे साफ साफ बोला है कि प्लीज रीसेट पासवर्ड और कॉन्टैक्ट एडमिनिस्ट्रेटर। अब पासवर्ड क्या है, तो पासवर्ड दोस्तों जब आपने फॉर्म यहाँ पे अप्लाई किया था, ठीक है, तो वहाँ पे एक पासवर्ड आपने बनाया था, तो उस पासवर्ड को आप लोग चाहो तो चेंज करके एक बार देख सकते हो। तो देखिए इसके लिए आपको करना क्या होगा, जहां से आपने फॉर्म अप्लाई किया था R R B apply dot G O V dot in, इस वेबसाइट पे आ जाना होगा। यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। ऑलरेडी हैव एन अकाउंट पे आपको क्लिक कर देना होगा और इसके बाद दोस्तों आपको अपना डिटेल डाल के लॉगिन कर लेना है, मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी, और जो पासवर्ड आपने बनाया था वो पासवर्ड डाल दीजिए। I am not a robot पे इस पर टिक लगा दीजिए। इसके बाद आपको दोस्तों लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होते ही ऐसे आपका ओपन हो जाएगा, जिसमें सारा कुछ बताते रहेगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन, एप्लीकेशन हिस्ट्री ऐसे करके आएगा और यहाँ पे आपको अपना फोटो दिखाई देगा। ठीक है फ्रेंड्स, इस फोटो पे आप लोग जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपका ईमेल आईडी दिखाएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा चेंज पासवर्ड करके और यहाँ पे लॉग आउट करके। ठीक है, तो आपको पासवर्ड बदलने के लिए बोला जा रहा है, तो चेंज पासवर्ड पे क्लिक करके अपना पुराना वाला पासवर्ड और नया वाला जो पासवर्ड रखना चाहते हो वो पासवर्ड एक रख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, जिसमें पहला कैपिटल लेटर होना चाहिए और बाकी जो है Small Letter होना चाहिए और कुछ स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए, एट the rate होना चाहिए, चाहे इस तरह से कुछ स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, वन टू थ्री जो न्यूमेरिकल वैल्यू होना चाहिए वो भी होना चाहिए। तो इस तरह से कॉम्बिनेशन से एक पासवर्ड बना लीजिएगा और इसके बाद फिर से लॉगिन करके देख लीजिए कि लॉगिन हो रहा है फिर नहीं हो रहा है, तो ठीक है। और तब जाकर के दोबारा आप लोग सिटी इंटीमेशन चेक करने की कोशिश कीजिए एक दो घंटे बाद। ठीक है, अगर इस तरह से प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है तब तो बहुत अच्छी बात है और हो जानी चाहिए दोस्तों इस तरह से, क्योंकि चेंज पासवर्ड किया जा रहा है कि पासवर्ड आप लोग चेंज कर लीजिए तो हो सकता है कि आपका सोल्व हो जाए, तो ये कर लेना है। अगर पासवर्ड चेंज करने के बाद भी शाम शाम तक देख रहे हो, तीन चार घंटे बाद देख रहे हो, तब भी इसी तरह से Account Lock ही बता रहे हैं, तब आपको क्या करना है, तब ऐसे केस में दोस्तों आपको एडमिनिस्ट्रेशन को कांटेक्ट करना है और उसको कांटेक्ट करने के लिए क्या करोगे, यही वेबसाइट पे जैसे ही आप लोग आते हो तो यहाँ पे हेल्प डेस्क का आपको नंबर मिल जाएगा, जो कि रेलवे का जो भी क्वेरीज आपका है एएलपी टेक्नीशियन जिससे रिलेटेड, तो एएलपी वाले आप लोग हो तो किसी का कोई क्वेरी अभी आ रहा है, जैसे सिटी इंटीमेशन नहीं दिखा रहा है या फिर Account Lock वाली प्रॉब्लम दिखा रही है या फिर कुछ और, तो यहाँ पे आप लोग क्या कीजिए, ये जो नंबर है इस पर कॉल कीजिए फ्रेंड्स। सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक ये एक्टिव रहेगा, आपके कॉल ये लोग लेंगे, या फिर एक ए नंबर है इस पर भी आप लोग कॉल कर सकते हो, या फिर ये जो ईमेल है ईमेल पे भी आप लोग सारा स्क्रीनशॉट दे सकते हो कि सर मेरा इस तरह से दिखा रहा है, जल्दी से प्रॉब्लम को सोल्व कीजिए, सिटी इंटीमेशन मेरी नहीं दिखा रही है, या फिर कॉल करके आप लोग बता सकते हो कि Account Lock बता रहा है, फिर चेंज पासवर्ड करने के लिए बता रहा है, या फिर कॉन्टैक्ट एडमिनिस्ट्रेशन करके बता रहा है। तो जल्द से जल्द प्रॉब्लम को सोल्व किया जाए, वहां पे कोई ऑप्शन नहीं है सिटी इंटीमेशन के पास कुछ चीज चेंज करने का। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग क्वेरी रेज कीजिएगा, जल्द से जल्द आपकी बात सुनी जाएगी, कुछ ना कुछ सॉल्यूशन लोग बताएंगे, नहीं सॉल्यूशन मिलता है दोबारा तिबारा आप लोग कोशिश कीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बस यही एक उपाय है, एडमिनिस्ट्रेशन तो यही लोग हैं, और नहीं आप लोग ऐसे भी नहीं सुनाई दे रहा है इनको, तो क्या कीजिएगा कि जिस आरआरबी जोन से फॉर्म अप्लाई किया हो उसकी वेबसाइट को ओपन करके कॉन्टैक्ट अस, वेबसाइट पे कॉन्टैक्ट अस का सेक्शन होगा, उस पर क्लिक करके नंबर निकाल सकते हो, ईमेल निकाल सकते हो, वहां पे भी कॉन्टैक्ट करके बता सकते हो कि सर इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है, मैंने इस जोन से आवेदन किया है, मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर ये है, डेट ऑफ बर्थ ये है, रोल नंबर ये है, मेरा नाम ये है, और यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ सिटी इंटीमेशन तो नहीं दिखा रहा है, Account Lock बता रहा है या फिर जो भी चीज़ें है, इस तरह से कर दीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा फ्रेंड्स। तो जिनका भी Account Lock वाला प्रॉब्लम अभी दिखा रहा है, मैंने कई तरह तरीके आपको बताएं, उसमें से सारे तरीके को अपनाइए। हो सकता है कि किन्हीं का नॉर्मल सिर्फ मोबाइल चेंज करने से ही हो जाए, दूसरे मोबाइल में ही लॉगिन कीजिएगा तो आपका दिखाने लगेगा, या फिर हो सकता है कि नहीं हो तो पासवर्ड बदल के या फिर एडमिनिस्ट्रेशन से कॉन्टैक्ट करके कंप्लेन करके आप लोग चाहो तो अपना ये चीज़ें हैं जो कि फिर से सही करवा सकते हो और अपनी सिटी इंटीमेशन स्लिप देख सकते हो। अब फ्रेंड्स अंत में बात करते हैं हम लोग ई कॉल लेटर के बारे में। ई कॉल लेटर या फिर इसी को कह ले ADMIT CARD, कि आखिर ADMIT CARD है जो कि कैसे डाउनलोड करना होगा और किस लिंक से डाउनलोड करना है। तो देखिए जहां से सिटी इंटीमेशन आप लोग देखते हो इसी लिंक से दोस्तों आपको ADMIT CARD भी डाउनलोड करना होगा और इसी में ऊपर साफ साफ मेंशन है link to view download city intimation slip e call letter. देखिए तो ई कॉल लेटर भी इसी लिंक पे आपका आएगा और इस, इसलिए आपको क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके, जो डेट ऑफ बर्थ आपका है इसको डाल करके और यहाँ पे जो कैप्चा कोड है इसको डाल के आपको लॉगिन करना होता है ADMIT CARD के लिए। लेकिन कब तक ADMIT CARD आती है तो दोस्तों एग्जाम के, एग्जाम के चार दिन पहले दोस्तों आपका जो है ADMIT CARD यहाँ पे जारी होता है। यानी 25 नवंबर को जिनका अगर पेपर है तो ADMIT CARD कब आएगा, तो एक कैंडिडेट है जो कि 21 नवंबर को अपना ADMIT CARD है जो कि देख सकते हैं लॉगिन करके, ठीक है। जैसे ही आप लोग लॉगिन कीजिएगा तो यहाँ पे ADMIT CARD का एक ऑप्शन है जो दिखाएगा ई कॉल लेटर का, या फिर ऑल जो लिखा रहता है उस पर क्लिक कीजिएगा तो उसमें आपको ई कॉल लेटर का एक ऑप्शन आएगा। उस ई कॉल लेटर पे क्लिक करते हो और नीचे क्लिक है टू डाउनलोड लिखा रहेगा, उस पर क्लिक करके डाउनलोड अपना कर लीजिएगा, प्रिंट आउट करवा लीजिएगा और वही ADMIT CARD दोस्तों एग्जाम के समय एंट्री में काम देगा। सिटी इंटीमेशन तो बस सिटी देखने के लिए है, सिटी इंटीमेशन अगर लेके चले आते हो एग्जाम सेंटर पे तो वो दोस्तों अलाउ ही नहीं करेगा आपको एग्जाम में बैठने का। ई कॉल लेटर डाउनलोड करना होगा, ADMIT CARD आपको डाउनलोड करना होगा सारे छात्र को, और ADMIT CARD एग्जाम से चार दिन पहले आएगा। तो 25 नवंबर वालों का दोस्तों यहाँ पे जो ADMIT CARD है वो यहाँ पे 21 नवंबर को आ जाएगा। 26 नवंबर वालों को दोस्तों यहाँ पे 22 नवंबर को ADMIT CARD आ जाएगा। वही 27 नवंबर का जिनका पेपर है उनको यहाँ पे 23 नवंबर के डेट में ADMIT CARD जारी हो जाएगा। 28 नवंबर वालों का 24 नवंबर के डेट में और 29 नवंबर को जिनका पेपर है उनका दोस्तों यहाँ पे 25 नवंबर के डेट में ADMIT CARD यहाँ पे पब्लिश हो जाएगा। तो ADMIT CARD डाउनलोड करके प्रिंट आउट करवा के अपना लेके जाना होगा दोस्तों, ठीक है। तो I think कि सारा अपडेट आपको मिल गया होगा। ADMIT CARD के लिए थोड़ा सा आपको वेट करना है, अभी ADMIT CARD डाउनलोड नहीं होगा, एग्जाम से चार दिन पहले ही ADMIT CARD आपका जारी होता है। तो ये रही अपडेट, बाकी और भी कोई अपडेट कोई इन्फॉर्मेशन आती है तुरंत आपको अपडेट करूंगा। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।